Australia study visa July intake, बहुत सारे सवाल क्योंकि 11 मार्च डेडलाइन, तो फिर स्टूडेंट्स के लिए अभी हम देखें टाइम बहुत कम नज़र आ रहा है, सवाल बहुत सारे हैं क्योंकि हम सब जानते हैं कि जब Australia Study visa के लिए अप्लाई करना है डॉक्यूमेंटेशन पर फोकस ज़रूर करना पड़ता है, बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ जो है आपको इस टाइम में कंप्लीट करनी है, तो यहाँ पर ज़रूरत होती है एक माहिर सलाह की। तो आज के वीडियो में कुछ ऐसे खास पॉइंट शामिल रहेंगे जो आपकी तैयारी के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाले हैं, ताकि आप इस 11 मार्च की जो डेडलाइन है इसको डिले ना कर जाएं कहीं। तो स्वागत है आप सभी का, मैं हूं हरजोत कौर और डिटेल में ये पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं Navigators Overseas से visa expert Mrs Veena Goyal ma'am हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम, नमस्कार।
नमस्कार।
तो आप सभी को बता दूं, जैसे कि मैं हर बार बात करती हूं कि Navigators Overseas Veena Goyal ma'am तकरीबन पिछले 27 सालों से स्टूडेंट्स को सही गाइडेंस देते आ रहे हैं और उनकी गाइडेंस के साथ हज़ारों ही स्टूडेंट्स ने जो है अपना सपना साकार किया है अपनी ड्रीम डेस्टिनेशन में पहुंचने का। तो मैम, आज हम जब Australia Study visa की बात करते हैं, जुलाई इनटेक की बात कर रहे हैं, 11 मार्च डेडलाइन पर अगर फोकस करें तो इस टाइम में इससे पहले पहले स्टूडेंट्स कौन सी गलतियां ना करें और अपनी तैयारी में क्या-क्या ज़रूर जो है कंटिन्यू रखें, आगे ज़रूर ऐड कर दें ताकि बिना डिले वो अप्लाई करें और टाइमली उनका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो।
हरजोत, ये बात आपने बहुत अच्छी कही है कि जो बच्चे जुलाई के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनको क्या-क्या करना चाहिए।
जी। जी।
23 पास आउट जो स्टूडेंट्स हैं, जुलाई उनके लिए लास्ट टाइम है अप्लाई करने का। उसके बाद 23 pass out plus two students को कोई यूनिवर्सिटी नहीं लेगी।
जी।
उनके लिए एक ही ऑप्शन है, पाथवे प्रोग्राम।
हम्म।
वो इंडिया से पाथवे प्रोग्राम लेके, जो कि 11th March deadline है, उसमें एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि वो ऑस्ट्रेलियन universities हैं। आज जैसे ला ट्रोब हो गई, जेम्स कुक यूनिवर्सिटी हो गई और बहुत सारी universities हैं, उनके ये डेडलाइन है जो कि ऑनलाइन इंडिया से ही पढ़ाई होगी और आपका कोई six month to eight months depend करता है प्रोग्राम पे।
जी।
तो उसके बाद आप जो है सेकंड सेमेस्टर या सेकंड ईयर डिपेंड करेगा कोर्स पे, तो वो वहाँ पे आप डायरेक्ट चूज़ कर सकते हैं।
जी।
ये आपकी जब सिक्स मंथ की ऑनलाइन स्टडी हो जाएगी।
जी।
तो कई universities का जो सिक्स मंथ में टू सेमेस्टर्स कंप्लीट करा रहे हैं, तो उसका आपको जो फाइनेंशियली बहुत बेनिफिट है, आपका पैसा बहुत बचता है।
हम्म।
वो कैसे बचता है कि वहाँ की वन ईयर की स्टडी सिक्स मंथ में करा रहे हैं, आप यहाँ रह रहे हैं, आपने कोई काम नहीं करना, कुछ नहीं, घर बैठ के पढ़ रहे हैं। उसके साथ अगर आइल्ट्स की तैयारी नहीं की वो कर रहे हैं, जीटी के डॉक्यूमेंट्स नहीं तैयार वो कर रहे हैं, तो आपकी जो फीस है वो बहुत कम लगती है, हाफ फीस में आप पूरा कर लेते हैं। लेकिन अगर आपने यहाँ हाफ फीस में किया तो वहाँ जाके भी आपकी फ़ीस कम रहती है। ये प्रिविलेज है इस प्रोग्राम के लिए।
जी।
अगर आपके ठीक है, परसेंटेज ठीक है, आपके जीटी के डॉक्यूमेंट्स तैयार हैं और आपके आइल्ट्स ठीक है, सब कुछ ठीक है, तो फिर आप डायरेक्ट जुलाई इंटेक में अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी कोई भी कमी है तो आप पाथवे प्रोग्राम के थ्रू जा सकते हैं।
हम्म।
अब पाथवे प्रोग्राम में क्यों जाएं? एक तो आपका पैसा बच रहा है, हाफ पैसा लग रहा है। सेकंड, आपको टाइम मिल रहा है सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार करने का।
जी।
थर्ड, अगर आपका visa नहीं होता, जो हालात चल रहे हैं, आपका पैसा वापस है।
हम्म।
ये सबसे बड़ा पॉइंट है जो कि आपको ये पाथवे प्रोग्राम अट्रैक्ट करता है। तो कोई भी स्टूडेंट जो कि ये चाहता है कि मेरे को visa चाहिए, जब पाथवे प्रोग्राम कर लेता है तो उसके visa सक्सेस रेट बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि पैसा तभी वापस करते हैं ना, उनको पता है इसमें visa होना ही है।
हम्म। बिल्कुल।
Visa नहीं होगा तो कोई भी इतना बड़ा खर्च किसी भी स्टूडेंट पे नहीं कर रहा। गारंटी उसी चीज़ की दी जाती है जिसका पता है ये काम होने वाला है, तो उसी चीज़ की गारंटी के साथ ही ये प्रोग्राम शुरू किया गया है।
हम्म।
And this is very beautiful program. आप इसको, जो भी बच्चे इसको स्टार्ट करना चाहते हैं वो हमें कॉल करें, उसकी इन्फॉर्मेशन लें और जितनी ज़्यादा आप इसकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं लीजिए। ये आपके लिए बेनिफिशियल है और आपको मनी बैक गारंटी के साथ ये प्रोग्राम है। आपका टाइम कवर करता है, टाइम कवर करने के साथ आपको सेकंड ईयर में डायरेक्ट Australia एडमिशन देता है और जो कि आपका एक साल के एक्सपेंसेस, लिविंग एक्सपेंसेस बचते हैं और कोई सिक्स मंथ की फ़ीस भी आपकी बच रही है। तो मॉनेटरी बेनिफिट बहुत है और अगर नहीं होता तो आपको पैसे रिफंड है।
जी। जी बिल्कुल। तो आप अगर और भी ज़्यादा डिटेल में जानना जानना चाहें इस प्रोग्राम के बारे में तो ज़रूर जो नंबर डिस्प्ले है स्क्रीन पे आप इस पे फ़ोन कीजिए। जो Navigators Overseas की टीम है उनसे पूरी आप डिटेल में जानकारी ले सकते हैं ताकि आपको हर एक पॉइंट का पता और टाइमली आप अप्लाई कर सकें। और मैम आपका बहुत बहुत thanks, आप हर बार स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे पॉइंट्स बताते हैं, बहुत अच्छे ढंग से गाइड करते हैं इन वीडियोस के ज़रिए। तो स्टूडेंट्स के लिए हम आगे भी इसी तरह से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहेंगे। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thank you so much.
Thank you.